Degree of comparison, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। When we compare qualities, जब हम क्वालिटी को कंपेयर करते हैं, क्वालिटी क्या होती है हमारे एडजेक्टिव्स, किसी भी क्वालिटी क्या होगी हमारी विशेषता, और एडजेक्टिव को भी हम क्या बोलेंगे हमारी विशेषता, ठीक है। जब भी हम क्वालिटीज़ को कंपेयर करेंगे तो हम क्या करते हैं, we use three degree of comparison. हम तीन डिग्री जो comparison के जो थ्री Degrees है, जो अलग-अलग Degrees है comparison की थ्री, हम उनका यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा पहला सेंटेंस है the tea is hot. जो टी है, चाय की विशेषता क्या है, वो क्या है, गरम। तो जो हमारी Degrees हैं, हमने बोला कि थ्री डिग्री ऑफ comparison है, तीन डिग्री हैं, तो कौन-कौन सी है हमारी? सबसे पहली होती है हमारी बेटा पॉजिटिव, ठीक है, दूसरी होती है हमारी कंपैरेटिव, और तीसरी होती है हमारी सुपरलेटिव, ठीक है। हमारी जो तीन Degrees इन्होंने बोला है वो होती है पहली पॉजिटिव, सेकंड वन कंपैरेटिव और तीसरी होती है हमारी सुपरलेटिव, ठीक है। हाँ जी, अब पढ़ते हैं हमारी सबसे पहली पॉजिटिव डिग्री के बारे में। पॉजिटिव डिग्री क्या होती है ये देखेंगे। The positive degree is the simplest form of adjective. क्या है, एडजेक्टिव की सबसे सिंपल फॉर्म होती है, यानी कि जो वर्ड जैसा है उसको एज it is, ऐसे कैसे हम लोग उसको यूज करेंगे। It does not make any comparison. और इस पॉजिटिव डिग्री में किसी का भी किसी चीज़ से भी इसका comparison नहीं होता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, यानी कि जैसे वर्ड आया है एज it is, जैसे कि यहाँ पर है देखो हॉट है, इन्होंने बोला हॉट, ठीक है, टी कैसी है, क्वालिटी क्या है, हॉट है, तो इसकी ये क्या है, अपने पॉजिटिव फॉर्म में है। ये जो हॉट वर्ड है ये अपने पॉजिटिव डिग्री में है, ठीक है। आप इस हॉट की दो और Degrees आगे बनेंगी, देखो hot first positive, hotter comparative और तीसरी हॉटेस्ट हमारी सुपरलेटिव, ठीक है। इस तरीके से और भी वर्ड हैं आपके, जैसे देखो टॉल वर्ड ऐसे कैसे आया है, टॉल लंबा, ठीक है, ये है हमारा पॉजिटिव, टॉलर हमारा कंपैरेटिव और टॉलेस्ट हमारा सुपरलेटिव, ठीक है। इस तरीके से नेक्स्ट देखो बिग, एज it is, बिल्कुल नो चेंज, किसी के साथ कोई comparison नहीं है, जस्ट एक वर्ड के रूप में यहाँ पर हमारा बिग आया है। देखो बिग then बिगर, यहाँ पे इसका comparison हुआ है, और तीसरा है हमारा सुपरलेटिव। तो ठीक है, पॉजिटिव मैंने आपको क्लियर करवाया है कि पॉजिटिव में क्या है, जो वर्ड है बिल्कुल एक सीधा सिंपल वर्ड आपके सामने आएगा, ठीक है, एक सीधा सिंपल वर्ड आपके सामने आएगा।
क्लियर? हाँ जी, इसके बाद हमारा नंबर टू है, पॉजिटिव हमने कर लिया। इसके बाद हमारा नंबर टू है कंपैरेटिव डिग्री। नंबर टू है हमारा कंपैरेटिव डिग्री। कंपैरेटिव डिग्री क्या होता है? कंपैरेटिव डिग्री क्या होता है? Comparative degree is use to compare two people और थिंग। जब कंपैरिजन ही आ गया, कंपैरिजन का मतलब ही क्या होता है? कंपैरिजन का मतलब ही क्या होता है? तुलना करना, ठीक है। कंपैरिजन का मतलब होता है तुलना करना। तो इसमें हम किस चीज़ की कंपेयरिंग करेंगे? टू पीपल और थिंग्स की। या तो हम पीपल की कंपैरिजन करेंगे या फिर हम थिंग्स की कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो कंपैरेटिव डिग्री में टू पीपल्स और थिंग्स के हम लोग कंपैर कंपैरिजन करते हैं। हाँ जी, और जो हमने इसकी इसलिए इसको जब भी हम लिखेंगे इसका तो हम देखो टॉलर, टॉल पॉजिटिव, टॉलर से थोड़ा सा बड़ा क्या होगा? टॉलर, ठीक है। ये है यहाँ पर इसकी, ये है यहाँ पर इसकी कंपैरेटिव फॉर्म, ठीक है। We add E R to the base form. जो हमारी बेस फॉर्म है, यानी कि जो हमारी पॉजिटिव वाली फॉर्म है, इसको हम बोलेंगे बेस फॉर्म। जो हमारी पॉजिटिव फॉर्म है, इसमें हम लोग क्या ऐड कर देंगे? ई आर। इसमें हम लोग ई आर ऐड कर देंगे of the adjective to change them into comparative, ठीक है। यानी कि यहाँ पर दो चीज़ों का कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। जैसे मैंने बोला, मैं आपको दिखाती हूँ, राम is then रहीम, मैंने यहाँ पर लिख दिया, आपने इसमें फिल करना है टॉल। तो आप बताओ कौन सी फॉर्म आएगा, ठीक है, आ, कौन सी फॉर्म आएगी यहाँ पर? देखो इसकी आइडेंटिफिकेशन हम लोग कैसे करेंगे। Ram is then Rahim, Ram is tall. No, tall तो एक बेसिक फॉर्म है, यानी कि बेस फॉर्म है, तो हम इसको नहीं यूज़ करते कर सकते। हाँ जी, कंपैरेटिव फॉर्म की पहचान क्या है कि इसमें आपका जो भी हम लोग अपनी डिग्री भरेंगे, जो भी हम डिग्री की फॉर्म भरेंगे, उसमें हम लोग then, आपको then मिलेगा, ठीक है, उसमें आपको then मिलेगा। जैसे Ram is taller than Rahim, ठीक है। तो इस कंपैरेटिव की है कि एक तो यहाँ पर comparison हो रहा, और comparison किससे होगा? Then से, ठीक है। Then word आएगा जब भी आपको कंपैरेटिव डिग्री जहाँ पर भी आपको भरनी है, अगर वहाँ पर then word है तो आप इजीली वहाँ पर अपनी कंपैरेटिव फॉर्म का यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपकी पेज नंबर 51 पर देखो, Shweta is blank dash than Surpreet, sorry Supreet. अब देखो then आया है ना, तो यहाँ पर हम क्या भरेंगे, Shweta is old older, Shweta is older than Supreet, ठीक है। तो जहाँ पर भी हम then का यूज़ आ जाएगा, हमारी किसी से तुलना हो जाएगी इसकी, ठीक है। राम is taller, बड़ा है, then, then यानी कि comparison, then यानी कि comparison की तुलना में, किसकी तुलना में, रहीम की तुलना में लंबा है, ठीक है। तो हमारी कंपैरेटिव डिग्री की पहचान क्या है, जैसे एक सिंपल सेंटेंस में लिखा राम is tall, यहाँ पर कोई comparison है? बिल्कुल भी नहीं है। एक सिंपल सी बात मैंने बोले राम लंबा है, लेकिन जब मैंने राम का comparison किया यहाँ पर, Ram is then Rahim, Ram लंबा है किससे, रहीम से, तो मैंने यहाँ पर कंपैरेटिव फॉर्म का यूज़ किया और उसके साथ मैंने then का यूज़ किया, ठीक है। अब, अब हमारी जो तीसरी है, मैंने इसको आइडेंटिफाई करने का तरीका बता दिया कि जहाँ पर आपको then मिलेगा आप वहाँ पर अपनी कंपैरेटिव फॉर्म यानी ई आर वाली फॉर्म, यानी ई आर वाली फॉर्म आप लोग वहाँ पर फिल कर देंगे, ठीक है। इसके बाद है आपका तीसरा वाला the superlative degree. हाँ जी, जो सुपरलेटिव डिग्री है वो क्या होती है बेटा, सुपरलेटिव डिग्री के इसमें हम लोग ई एस टी का यूज़ करेंगे। इसमें तो हमने ई आर का यूज़ किया था, यहाँ पर हम लोग ई एस टी का यूज़ करेंगे, ठीक है। यानी tall, taller, tallest, hot, hotter, hottest. देखो ई एस टी, हम लोग ई एस टी का यूज़ कर रहे हैं। और जिस तरीके से हमने comparison की पहचान की थी कि जिस वर्ड सेंटेंस में हमारा then आ गया वहाँ पर हम लोग क्या भर देंगे, अपना कंपैरेटिव फॉर्म भर देंगे डिग्री का, ठीक है। और सुपरलेटिव की पहचान क्या होगी कि यहाँ पर आपके जो सेंटेंस है उसमें आपका द आएगा। We use the with the superlative. जब भी हम सुपरलेटिव फॉर्म का यूज़ करेंगे, सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे, तो उस सेंटेंस को आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाएंगे द से, ठीक है। जैसे आपका जहाँ पर फिल इन the blanks आपने जहाँ पर आपने अपने डिग्री भरनी है उसके ठीक बाद आपने then भरा, then था ना सेंटेंस में, ठीक इसी तरीके से, ठीक इसी तरीके से आपका क्या होगा, आपका वहाँ पर द मिलेगा, ठीक है। क्लियर है? हाँ जी, मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। ये देखो, हम्म, इसमें आपकी एग्जाम्पल इसमें तो नहीं डाली इन्होंने कोई भी एग्जाम्पल।
हाँ जी, इसमें आप एग्जाम्पल आप यहाँ पर देखिए, the sun is the hottest of all. जो सन है hottest is the hottest of all, क्या है? सबसे गर्म है, सबसे गर्म है, यानी कि हर एक चीज़ से, ऑफ ऑल, हर एक चीज़ से गर्म है सूरज, ठीक है। इस तरीके से आपका एक और सेंटेंस है आपका, येस्टरडे वाज द, जो कल था, जो कल का दिन था, येस्टरडे वाज द, देखो द आया है, the day of the season, season का सबसे कोल्ड, यानी कि द है तो हम यहाँ पर सुपरलेटिव फॉर्म का यूज़ करेंगे, कोल्डेस्ट, ठीक है। जिस तरीके से मैंने आपका यहाँ पर then आया था हमारा, then के से पहले हमने क्या भरा, कंपैरेटिव फॉर्म, लेकिन जब यहाँ पर आपका क्या है द, और सुपरलेटिव की पहचान क्या है कि सेंटेंस में आपका क्या मिलेगा, द, ठीक है। येस्टरडे वाज द कोल्डेस्ट, यानी कि सबसे कोल्ड दिन है, सबसे ज़्यादा ठंडा दिन है, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद देखो ठीक एक नीचे और है आपका, माउंट एवरेस्ट इज द, यानी कि यहाँ पर भी द आया है तो हम कौन सी फॉर्म भरेंगे, यहाँ पर हम अपनी सुपरलेटिव फॉर्म भरेंगे, ठीक है, क्लियर। तो ये है आपके, जो आपने Degrees की थी कि पॉजिटिव डिग्री क्या है, पॉजिटिव क्या है आपकी बेस है, ठीक है, बेस फॉर्म है, यानी कि कोई चेंज नहीं है, कोई comparison नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक सिंपल सा सेंटेंस है, एक क्वालिटी है। हाँ जी, इसके बाद कंपैरेटिव, कंपैरेटिव में जब आपकी comparison होगा टू पीपल की, दो थिंग्स की, ठीक है, या तो दो पीपल आए या फिर दो चीज़ों का comparison आए, तो हम बेस फॉर्म में अपना ई आर ऐड कर देंगे और वो बन जाएगी हमारी कंपैरेटिव डिग्री, वो हमारी क्या बन जाएगी, कंपैरेटिव डिग्री, ठीक है। हाँ जी, इसके बाद हमारा था, और मैंने आज की पहचान बताई थी कि आपको सेंटेंस में क्या मिलेगा, then मिलेगा। इसके बाद हमने तीसरी फॉर्म की है सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव डिग्री क्या है बेटा, कि आपकी <clears throat> superlative degree में आपकी कंपेयर करेंगे थ्री और मोर थिंग्स, तीन या तीन से ज़्यादा पीपल या फिर थिंग्स के बारे में हम इसके comparison करेंगे, ठीक है। और इसमें आपके सेंटेंस में आपको क्या मिलेगा, द मिलेगा। सेंटेंस में आपको क्या मिलेगा, द मिलेगा, ठीक है। और वहां पर हम लोग कौन सी यूज करेंगे, अपनी सुपरलेटिव, ठीक है। तो I hope आप सब लोगों को ये चीज़ अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। आप लोग इसको अच्छे से करेंगे, ठीक है।